नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग एवरीवन। आप देख रहे हैं the defence study zone और मैं हूं आपका दोस्त विक्रम सिंह। एक बार फिर आप सभी के साथ जुड़ चुका हूं आपके अपने चैनल पर लेकर एक बहुत ही अच्छा वीडियो। तो दोस्तों आज का वीडियो किस पर है, थंबनेल आप देख चुके हैं। वीडियो है हमारा Indian air force x group की एग्जाम पैटर्न के बारे में। जी हां, एयरफोर्स एक्स ग्रुप का एग्जाम पैटर्न, इससे पिछले वीडियो में एयरफोर्स एक्स ग्रुप की पूरी इंफॉर्मेशन हम देख चुके हैं, वो वीडियो आपने देखा होगा। फिर भी मैं एग्जाम पैटर्न पर एक अलग से वीडियो बना रहा हूं क्योंकि यहां पर एग्जाम पैटर्न बहुत बड़ी अहमियत रखता है भाई। एग्जाम पैटर्न के बारे में बहुत सारे लोग आधी अधूरी जानकारी रखते हैं, तो पूरी जानकारी देना मेरा काम है क्योंकि मैं आपकी हेल्प करने के लिए यहां पर हूं, तो हेल्प करना मेरा काम है। तो चलिए मैं ज्यादा समय ना लेते हुए बस शुरू करता हूं इस वीडियो को। पर शुरू करने से पहले एक बात बताना चाहूंगा कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, क्योंकि सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए मेहनत कर रहा हूं और आप लोग मेरे लिए इतना नहीं कर सकते तो फिर आप कभी सक्सेसफुल नहीं बन सकते। तो चैनल को भी सब्सक्राइब करो और घंटे वाले बटन को यूं ठोक मेरे भाई मुक्का जल्दी से, क्योंकि मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं, तो आप भी अपने सपने के लिए मेहनत करो, दिन रात मेहनत करो, जी लगा के मेहनत करो। जो मुझसे मदद बन सकती है वो मैं आप लोगों की मदद करता रहूंगा। बहुत जल्द एयरफोर्स एक्स ग्रुप का मैथमेटिक्स का बैच मैं खुद विक्रम सिंह लेकर आ रहा हूं, मैजिकल बैच भी। हाँ बिल्कुल जादुई बैच लेकर आ रहा हूं भाई, वो बैच का नोटिफिकेशन आपको जरूर मिले इसलिए सब्सक्राइब कर लो। आप एयरफोर्स एक्स ग्रुप में सिलेक्शन ले सको इसलिए सब्सक्राइब कर लो मेरे भाई। तो चलो मैं ज्यादा नहीं करूंगा, मतलब जो भी बातचीत है वो ज्यादा नहीं करेंगे, शुरुआत करते हैं सीधे मुद्दे की। तो देखिए सीधा हम बात करने वाले air force x group exam pattern के बारे में। Air force X group exam pattern pattern pattern. चलो भाई करते हैं शुरुआत। सबसे पहले कि एग्जाम में हमारे पास कौन कौन से सब्जेक्ट आते हैं, कितना नंबर का पेपर होता है, कितना टाइम हमें मिलता है, क्या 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 फलाना ढिमका फलाना ढिमका। तो चलो फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो की। तो चलिए फिर मैं हो चुका हूं हाजिर। देखिए सबसे पहले बात करते हैं हमारे पास सेक्शन की, कि एग्जाम में हमारे पास कौन कौन सा सेक्शन आता है, कौन कौन से पार्ट हमारे पास होते हैं। तो पहला जो सेक्शन हमारे पास होता है, पहला सेक्शन है हमारे पास फिजिक्स, जिसे कहते हैं भौतिक विज्ञान, जो सबकी लोगों की हवा टाइट करके रखता है मेरे भाई। जी हाँ, क्योंकि मेरा भी सबसे वीक यही है, इसीलिए मैं इसे टाइट वाला कहता हूं। तो देखिए फिजिक्स हमारा पहला पोर्शन होता है। सेकेंड पोर्शन हमारा होता है मैथमेटिक्स, जिसे कहते हैं गणित। जी हाँ, गणित जादुई सब्जेक्ट है भाई बिल्कुल। तीसरा होता है इंग्लिश, जिसने सबकी ऐसी की तैसी कर रखी है, अंग्रेज यहां छोड़ गए हमारी ऐसी तैसी करने के लिए। तो तीसरा हमारा इंग्लिश है। तीन सब्जेक्ट एक्स ग्रुप के अंदर, सब तीन हमारे पेपर, तीन सब्जेक्ट से क्वेश्चन हमारे एक्स ग्रुप के अंदर आते हैं। पहला फिजिक्स, दूसरा मैथमेटिक्स और तीसरा इंग्लिश से। ओके, तीनों सब्जेक्ट क्लियर हुए। चलिए अगले देखें, इस पेपर में आपको कितना टाइम और कितने सवाल मिलते हैं।
सबसे पहली बात अगर मैं टाइमिंग की करूं तो देखिए यहां पर आपको जो टाइम मिलता है मेरे भाई, तो टाइम आपको मिलता है यहां पर 60 मिनट, 60 मिनट मिलता है और 70 सवाल मिलते हैं। देखिए मैं बात करता हूं फिजिक्स के आपको मिलते हैं 25 क्वेश्चन, फिजिक्स के कुल 25 सवाल आपको एग्जाम में दिए जाएंगे, जिसके लिए आपको 25 नंबर दिए जाएंगे, यानी 25 मार्क्स आपको दिए जाएंगे। ठीक है मेरे भाई। दूसरी अगर मैं बात करूं मैथमेटिक्स, तो मैथमेटिक्स के लिए आपको यहां पर 25 सवाल दिए जाएंगे और हर एक सवाल एक नंबर का होगा। इस हिसाब से आपके यहां पर टोटल 25 मार्क्स आपको दिए जाएंगे। इसी तरह इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश के आपके पास कुल होंगे 20 सवाल, कुल होंगे 20 सवाल और ये 20 सवाल ही आपके होंगे 20 नंबर के। तो इस हिसाब से अगर हम बात करें तीन सब्जेक्ट फिजिक्स, मैथ और इंग्लिश के कुल सवाल हमारे पास होते हैं, टोटल होते हैं 70 सवाल। और ये 70 सवाल कुल कितने नंबर के हुए मेरे भाई? 70 सवाल हमारे पास होते हैं 70 नंबर के। 70 सवाल को करने के लिए टाइम कितना मिलता है? 60 मिनट। यहां पर 60 मिनट का आपको 60 मिनट में 70 सवाल करने पड़ते हैं और 70 नंबर लेकर आने पड़ते हैं। 70 नंबर लाना नहीं लाना वो अलग बात है, लेकिन 60 मिनट में 70 सवाल आप करेंगे तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। तो मेरे भाई अगर आप सिलेक्शन लेना चाह रहे हो तो अभी से इसके लिए मेहनत करना शुरू कर दो, क्योंकि एयरफोर्स की बात है, कोई छोटी मोटी बात हम नहीं कर रहे। अगर आप भी एयरफोर्स का सपना देख रहे हैं तो अभी इस चैनल के साथ हमारे साथ जुड़ जाए, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, घंटे वाले बटन को दबा लो और हमारे साथ जुड़ जाओ। इस एग्जाम पैटर्न को मैंने नीचे हमारा जो कम्युनिटी टैब है वहां पर भी लगा दिया है, तो जल्दी से नीचे चैनल के लोगो पर क्लिक करो। वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, डाउनलोड भी करना तो डाउनलोड आप सीधे टेलीग्राम चैनल से, whatsapp Group से कर सकते हैं या ऑफिशियल वेबसाइट से आप कर सकते हैं मेरे भाई। बाकी कम्युनिटी टैब में जाने के लिए आप नीचे लोगो पर क्लिक करेंगे, लोगो से सीधा चैनल पर, चैनल से कम्युनिटी टैब में जाकर देख सकते हैं। जिसने सब्सक्राइब नहीं किया ना वो मेरी बद्दुआ से मरेगा, तो सीधी बात है सब्सक्राइब कर लेना भाई, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत करता हूं, आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूं, एडिट करता हूं, अपलोड करता हूं, यार बहुत सारा टाइम लगता है, तो प्लीज यार सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई। और हाँ, जो लोग मैथमेटिक्स पढ़ना चाह रहे हैं तो वो लोग तो जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैथमेटिक्स का कोर्स बहुत जल्द आने वाला है आप लोगों के लिए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जो इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहता है वो ले सकता है, जो ना लेना चाहे वो घर जाए। तो चलिए फिर आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत मेरे दोस्तों, फिर मिलूंगा एक और किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।